Nilanjan News में आपका स्वागत है। दिल्ली सरकार ने प्रदूषण से निपटने के लिए ऑड इवन फॉर्मूला को एक बार फिर लागू करने का ऐलान कर दिया है। परिवहन मंत्री कैलाश गहलोत ने इसकी घोषणा करते हुए बताया है कि ये 13 से 17 नवंबर तक के लिए लागू किया जा रहा है। पिछले दो बार की तरह इस बार भी कई गाड़ियों और व्यक्तियों को इससे छूट दी गई है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सभी राज्यों के उपराज्यपाल, भारत के मुख्य न्यायाधीश, लोकसभा अध्यक्ष, केंद्रीय मंत्रियों को छूट, लोकसभा व राज्यसभा के नेता प्रतिपक्ष, सभी राज्य व केंद्र शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों को, सिर्फ दिल्ली के मुख्यमंत्री को छोड़कर सुप्रीम कोर्ट के जजों को, लोकसभा व राज्यसभा के उपाध्यक्ष को, दिल्ली हाईकोर्ट के जज, केंद्र शासित राज्यों के एलजी को, लोकायुक्त को, इमरजेंसी वाहन जैसे कि एम्बुलेंस, पुलिस, फायर ब्रिगेड, अस्पताल और जेल की गाड़ी को छूट, एनफोर्समेंट व्हीकल जैसे परिवहन विभाग, राजस्व विभाग, पैरामिलिट्री और रक्षा मंत्रालय के वाहनों को, दूतावासों के सीडी नंबर वाले वाहनों को, एसपीजी सुरक्षा वाले वाहनों को, सीएनजी चालित वाहन, मेडिकल इमरजेंसी पर निजी वाहनों को भी, महिला चालक के कार को और विकलांग चालक व सवारी वाले वाहनों को छूट मिलेगी।